तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जानेंगे CSC के एक बहुत ही बढ़िया अपडेट के बारे में। तो क्या है अपडेट, तो चलिए फ्रेंड्स जान लेते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले फ्रेंड्स, अगर आपने पहली बार मेरे चैनल पे आया है एंड अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड साइड में जो बेल आइकन है उसको भी ऑन कर दीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, जो अपडेट CSC की तरफ से आया है वो है पंजाब नेशनल बैंक CSP के ऊपर। तो अगर आप एक CSC का वीएलई हो तो आप चाहते हो एक बैंक bc point open करना, तो आपको भी मिल सकता है पंजाब नेशनल बैंक का CSP। तो किस तरह से देखिए फ्रेंड्स, CSC ने यहाँ पर ऑफिशियल ट्विटर हैंडल पे आज ट्वीट किया है। यहाँ पर आप देख सकते हो, congratulations on achieving 2000 bank Mitra by CSC। यहाँ पर नीचे फ्रेंड्स आप देख सकते हो, thanks to bank for support, continue our excellent team work and achieving milestone. तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, साफ साफ बोला गया है जो पंजाब नेशनल बैंक का CSP है 2000 यानी 2000 वीएलई को पंजाब नेशनल बैंक का bc point मिल चुका है। तो यहाँ पर क्लियरली बोल दिया गया है जो पंजाब नेशनल बैंक का bc point है वो देना स्टार्ट हो गया है। तो बहुत दिन पहले पंजाब नेशनल बैंक के साथ CSC का टाई अप हो चुका था एंड बहुत सारे लोग सुना भी था कि पंजाब नेशनल बैंक का CSP CSC के थ्रू मिलेगा। तो फाइनली देखिए अभी CSP point देना स्टार्ट भी हो गया है। तो अगर आपको भी bc point चाहिए तो आपको भी अभी तक bc point नहीं मिला है तो किस तरह से मिल सकता है, तो सब कुछ हम डिटेल्स में इस वीडियो में आपको बताएंगे। यहाँ पर फ्रेंड्स आप देख सकते हो, यहाँ पर भी कुछ लिखा गया है जो यहाँ पर इस बैनर पे लिखा गया है, तो वही देखिए यहाँ पर फिर से लिखा गया है। तो फ्रेंड्स अगर आपको अभी तक बैंकिंग पॉइंट नहीं मिला है, कोई भी बैंक का bc नहीं मिला है, तो किस तरह से लेना है देखिए उसके लिए फ्रेंड्स आपको एक वेबसाइट पे आना पड़ेगा, बैंक मित्र पोर्टल। तो देखिए CSC का जो ऑफिशियल बैंक मित्र पोर्टल है यहाँ पर आपको आना पड़ेगा। एंड यहाँ पर आने के बाद देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर एक ऑप्शन है वीएलई रजिस्ट्रेशन। तो अगर आप एक नया वीएलई हो, कोई भी बैंक का bc point नहीं मिला है, तो यहाँ पर आने के बाद आपको वीएलई रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना पड़ेगा। एंड उसके बाद देखिए एक ऑप्शन है न्यू एंड दूसरा है एग्जिस्टिंग। तो न्यू के ऊपर आपको क्लिक करना पड़ेगा एंड जैसे आप क्लिक करोगे फ्रेंड्स उसके बाद आपको सबमिट करना पड़ेगा। तो जैसे आप सबमिट करोगे देखिए यहाँ पर document required for new bank Mitra registration. तो रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट की ज़रूरत है तो सब कुछ यहाँ पर बोल दिया गया है। तो एक बार मैं भी आपको डिटेल्स में यहाँ पर बोल रहा हूँ, आप ध्यान से यहाँ पर देख लीजिएगा। सबसे पहले कैंडिडेट का पासपोर्ट साइज फोटो चाहिए, देखिए 25 से 50 केबी के under. Proof of ID, proof of address, यहाँ पर आप Aadhaar card, voter ID card कोई भी एक डॉक्यूमेंट दे सकते हो। Bank Mitra centre inside outside photo with location tag.
आपका जो भी सेंटर है csc सेंटर, उसका इनसाइड एंड आउटसाइड का फोटो लेना होगा, वो भी जियो टैग करा के। तो जियो टैग कैसे कराते हैं अगर आपको नहीं पता है तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कीजिए, जियो टैग का भी वीडियो आपको मिल जाएगा। सेविंग्स बैंक, तो एक बैंक अकाउंट का कैंसिल चेक यहाँ पर आपको देना पड़ेगा, तो कोई भी बैंक यहाँ पर आप देख सकते हो। उसके बाद देखिए हायर क्वालिफिकेशन डॉक्यूमेंट, तो आपका जो हायर क्वालिफिकेशन डॉक्यूमेंट है उसका भी स्कैन कॉपी यहाँ पर आपको देना होगा। एंड फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो सेविंग्स बैंक अकाउंट है एंड जो हायर क्वालिफिकेशन डॉक्यूमेंट है उसका ओरिजिनल स्कैन कॉपी आपको देना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि जेरोक्स कॉपी आपने यहाँ पर स्कैन करके अपलोड कर दिया तो फाइल आपका रिजेक्ट हो जाएगा। आईआईबीएफ सर्टिफिकेट, तो आईआईबीएफ सर्टिफिकेट भी मैंडेटरी है। तो आईआईबीएफ सर्टिफिकेट आपको किस तरह से मिलेगा, तो देखिए csc पोर्टल में ही आईआईबीएफ करके आपको सर्च करना होगा एंड वहाँ पर आईआईबीएफ एग्जाम के लिए रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है। आईआईबीएफ का आपको एक एग्जाम देना पड़ेगा। आईआईबीएफ मतलब Indian Institute of Banking and Finance. तो सभी CSP ऑपरेटर को ये एग्जाम देना मैंडेटरी है, चाहे csc के माध्यम से CSP पॉइंट लिए है, चाहे कोई प्राइवेट कंपनी के माध्यम से लिए है, कोई भी कंपनी के माध्यम से अगर आप bc point चलाते हो तो ये एग्जाम देना जरूरी है। तो ये एग्जाम आप कहाँ पर दे पाओगे, तो आपको डिजिटल सेवा पोर्टल में लॉगिन करना होगा एंड सर्च करना होगा आईआईबीएफ सर्टिफिकेशन। तो वहाँ पर जैसे ही सर्च करोगे ऑप्शन आ जाएगा। उस फॉर्म को फिलअप करने के बाद 1000 के आसपास आपको पेमेंट करना होता है एंड वहाँ पर सेंटर भी चूज करना होता है। जो भी आपके नियर में सेंटर होगा उस सेंटर में जाके आपको एग्ज़ाम देना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि आपके होम सेंटर से आप यहाँ पर एग्ज़ाम को दे पाओ। एंड उसके बाद देखिए PAN card, original PAN card का कॉपी यहाँ पर आपको स्कैन करके अपलोड करना होगा। नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट एनओसी, आपका जो भी लोकल पुलिस स्टेशन है वहाँ से आपको नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट लेना होगा, चाहे वो ऑनलाइन चाहे वो ऑफलाइन। कुछ कुछ जगह पे ऑनलाइन चालू है तो आप ऑनलाइन पे अप्लाई करके नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट ले सकते हो, अदरवाइज आपको पुलिस स्टेशन में विजिट करना होगा एंड उसके बाद आपको नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट लेना होगा। ये सभी अरेंज करने के बाद यहाँ पर कंटिन्यू करके आप अपना bc point के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो जैसे ही अप्लाई कर दोगे फ्रेंड्स csc के पास वो डेटा चला जाएगा। एंड उसके बाद देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर आपको कॉन्टैक्ट अस पे आना होगा एंड देखिए डिस्ट्रिक्ट मैनेजर, तो इस डिस्ट्रिक्ट मैनेजर के ऊपर क्लिक करके देखिए जो भी स्टेट है आपका यहाँ पर आप सिलेक्ट कर लीजिए, जो भी डिस्ट्रिक्ट है सिलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद देखिए जैसे आप सर्च करोगे इस तरह का आपके सामने डीएमडीसी का नाम शो हो जाएगा। तो जो डीएम है उनसे आपको कांटेक्ट करना है एंड बताना है तो बैंक मित्र पोर्टल पे एप्लीकेशन कर दिया है, हमको bc point चाहिए। तो डिस्ट्रिक्ट मैनेजर आपका एप्लीकेशन को वेरीफाइड करेगा, अगर सब कुछ सही है उसको अप्रूव करके आगे स्टेट टीम को फॉरवर्ड कर देगा एंड उसके बाद आपका bc point का प्रोसेस शुरू हो जाएगा। तो सबसे पहले आपको अप्लाई करना पड़ेगा एंड उसके बाद आपका डिस्ट्रिक्ट मैनेजर से कांटेक्ट करना होगा।
तो फिलहाल के लिए यही प्रोसेस है। तो csc ने बहुत सारे बैंक का bc point देना स्टार्ट कर दिया, जैसे कि स्टेट बैंक का भी बहुत पहले दिया था, फिलहाल के लिए अभी स्टॉप है। एच डी एफ सी बैंक का bc point मिलता है csc के माध्यम से, आई सी आई सी आई बैंक का मिलता है, एक्सिस बैंक का मिलता है। तो देखिए अगर आपको एक्सिस बैंक का bc point चाहिए तो यहाँ पर क्लिक करके आप एक्सिस बैंक के लिए अप्लाई कर सकते हो। देखिए यहाँ पर जैसे आप सबमिट करोगे उसके बाद देखिए इस तरह का आपका csc आईडी आएगा एंड उसके बाद कंटिन्यू करके आप अप्लाई कर सकते हो। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए एक पोस्ट किया गया है, CSC has the largest BC network in India, more than 1.3 lakh CSC work as a BC for various bank. तो फ्रेंड्स यहाँ पर क्लियरली बोला गया है ऑल ओवर इंडिया में csc एकमात्र नेटवर्क है जिसके पास सबसे ज़्यादा bc point है। csc के माध्यम से सबसे ज़्यादा bc point अभी इंडिया में चल रहा है 1.3 लाख। आप समझ सकते हो कितने बड़े नेटवर्क है। ऑल ओवर इंडिया पे 4 लाख के आसपास csc VLE है एंड 1.3 लाख अभी bc का काम कर रहा है। एंड फ्रेंड्स अगर आप यूसीएल सेंटर लेना चाहते हो तो भी आपको एक bc point की ज़रूरत है। तो जैसे आपका bc point activate हो जाएगा आप आधार का एग्ज़ाम देके यूसीएल सेंटर भी ले सकते हो। तो यूसीएल सेंटर के बारे में और भी डिटेल्स में आपका जानना है तो मेरे चैनल पे वीडियो है, मैंने आई बटन पे डिस्क्रिप्शन में भी देके रखा है। एंड और भी कुछ अगर आप जानना चाहते हो तो comment बॉक्स में comment ज़रूर करना, मैं उसका भी आंसर ज़रूर दूंगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में यही सारे अपडेट आपको देना था। तो ये अपडेट आपको कैसा लगा ये comment करके ज़रूर बताइए। अगर अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड मेरे चैनल को अगर अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए। एंड फ्रेंड्स अगर आपने मुझे सोशल मीडिया पे फॉलो नहीं किया है तो आप मुझे सोशल मीडिया पे फॉलो भी कर सकते हो। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।